सीबीएसई ने 29 मई को दसवीं का रिजल्ट घोषित कर दिया है। गुड़गांव के प्रखर मित्तल ने टॉप किया है। प्रखर ने 500 में से 499 अंक हासिल किए हैं। इस उपलब्धि पर प्रखर का कहना है कि उसने स्ट्रेस लेकर नहीं, बल्कि थोड़ी थोड़ी मेहनत कर यह सफलता पाई है। रोज मात्र चार से पाँच घंटे पढ़ाई की है। वहीं प्रखर का कहना है कि तैयारी के दिनों में उसका शेड्यूल सुबह उठकर जल्दी पढ़ने का होता था। वह पहले दो से तीन घंटे पढ़ता, फिर ब्रेक लेता, इसके बाद फिर कुछ घंटे की पढ़ाई करता, फिर ब्रेक लेता। इसी तरह पूरा दिन उसका मात्र चार से पाँच घंटे ही पढ़ना था। वहीं उसने सबसे बड़ी बात कही कि उसने सोशल मीडिया पर टाइम नहीं गंवाया। जब रिजल्ट आया तो उसे विश्वास ही नहीं हुआ, एकदम से शॉक्ड कि मैंने टॉप किया है। आइए देखते हैं प्रखर की जुबानी उसने क्या कहा।
बहुत अच्छा लगा था कि इतने अच्छे नंबर आए। एक नंबर का दुख नहीं है because 499 काफी अच्छा स्कोर है और मैंने खुद उम्मीद नहीं करी थी कि इतने अच्छे नंबर आएंगे।
प्रखर, कैसे मैनेज किया पढ़ाई, खेल, सब चीजों में?
मैंने रोज थोड़ी पढ़ाई करी, जैसे पूरे साल मैं एक दो घंटा पढ़ता रहा और साथ में मैंने पढ़ाई का ज्यादा प्रेशर नहीं लिया। मेरे को स्पोर्ट्स और म्यूजिक का शौक है, मैं पियानो बजाता हूँ और मैं रोज रिलैक्स करके आराम से ठंडे दिमाग से पढ़ाई करी।
तो देखा दोस्तों, प्रखर ने क्या कहा। प्रखर का भविष्य में साइंस स्ट्रीम से बारहवीं करने के बाद रोबोटिक्स में इंजीनियरिंग करने का सपना है। इससे पहले वह एक साइंस प्रोजेक्ट में रोबोटिक टीम का हिस्सा भी रह चुका है। वहीं प्रखर के पिता नितिन अग्रवाल एक प्राइवेट कंपनी में सीए हैं। उनका कहना है कि उन्होंने अपने बेटे को पढ़ने और कुछ क्रिएटिव करने की पूरी आज़ादी दी। तो देखा दोस्तों, गुड़गांव के रहने वाले प्रखर मित्तल ने कैसे सीबीएसई टेंथ में देश भर में टॉप किया। पढ़ाई की लगन ऐसी ही होती है। पढ़ाई का थोड़ा सा भी स्ट्रेस नहीं लेना है, बस जो पढ़ना है मन से पढ़ना है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।